आपका हार्दिक स्वागत है Wi-Fi maths by Dharamvir sir पर। जैसा कि आपको पता है कि लास्ट वीडियो के अंदर हम एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन शुरू कर चुके थे, ठीक है। तो उसी को आगे देखते हैं। सेवन पॉइंट वन में जो बचे हुए क्वेश्चन है वो देखते हैं हम अपने। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का थर्ड पार्ट ले रहे हैं हम। फर्स्ट हम कर चुके थे पिछली वीडियो के अंदर, ठीक है। तो इसमें क्या करना है आपको, सबसे पहला काम तो हमारा होता था y के इक्वल टू लेट कर लेना है भाई गिवन क्वेश्चन को। तो y के इक्वल टू लेट कर लिया हमने, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका a square plus x square upon a square minus x square into cube root. ये क्यूब रूट है, ठीक है। इस ये थ्री लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है, ये क्यूब रूट है। और ये क्या है भाई, इसके आगे कोई भी नंबर नहीं है तो ये क्या है, स्क्वायर रूट है, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा a square minus x square upon a square plus x square. तो देखिए आप क्या करेंगे भाई, यहाँ पर आपने दो टर्म इंटू में देखी और सीधा आप u into we लगा देंगे। अगर आप इसमें सीधा u into we लगाते हैं सोल्व तो हो जाएगा, लेकिन बहुत ज्यादा लेंथी हो जाएगा ये क्वेश्चन, ठीक है। तो कोई भी क्वेश्चन मिलता है एक परसेंट पहले उसको थोड़ा ध्यान से देखो आप कि उसको उससे सिंपल फॉर्म में आप कन्वर्ट कर सकते हैं, उससे शॉर्ट फॉर्म में बना सकते हैं। तो मैंने जब इनको ध्यान से देखा तो मैंने देखा भाई ये अंदर का जो सिस्टम है ना, ये अंदर की जो टर्म है, ये दोनों एक दूसरे की क्या है, रेसिप्रोकल है। इसके न्यूमिनेटर में a square plus x square है, इसके डिनोमिनेटर में है ये। ऐसे ही इसका जो डिनोमिनेटर है वो इसका क्या है, न्यूमिनेटर है। यानी कि इन दोनों में से किसी एक का मैं रेसिप्रोकल कर दूं तो बेस सेम हो जाएगा, और बेस सेम हो जाएगा तो पावर को हम क्या कर लेंगे, ऐड कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो इनका स्क्वायर रूट वगैरह हटा लेते हैं। तो यहां से हो जाएगा a square plus x square upon में क्या हो जाएगा भाई, a square minus x square, और इसकी होल पावर में क्या लिख सकता हूं, वन बाई टू लिख सकता हूं, ठीक है, क्योंकि ये स्क्वायर रूट था। और ये आपका क्यूब रूट है, क्योंकि आगे ये थ्री लिखा हुआ है तो ये क्या है, क्यूब रूट। और क्यूब रूट का मतलब कितनी पावर होती है, वन बाई थ्री होती है भाई। क्यूब रूट का मतलब होल पावर कितनी है, वन बाई थ्री। स्क्वायर root का मतलब वन बाई टू और क्यूब रूट का मतलब वन बाई थ्री। और बता देता हूं, यहाँ पर फोर लिखा होता तो वन बाई फोर, फाइव लिखा होता तो वन बाई फाइव, ठीक है। वैसे इतना लेंथी कभी होता नहीं है। अब ये अंदर की टर्म अगर हमारी सेम हो जाए तो बेस सेम हो जाएगा, और बेस सेम हो जाएगा तो पावर को हम ऐड कर लेंगे, इसलिए पहले हम बेस को सेम कर रहे हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा a square plus x square upon a square minus x square, और इसकी होल पावर आपके पास कितनी है, वन बाई टू। तो मैं क्या करता हूँ, इसका रेसिप्रोकल कर देता हूँ। रेसिप्रोकल करूंगा तो a square plus x square तो न्यूमिनेटर में चला जाएगा, और a square minus x square कहाँ जाएगा, डेनोमिनेटर में, और इसकी पावर का साइन चेंज करेंगे, ठीक है। कभी भी किसी टर्म को आप किसी भी टर्म का रेसिप्रोकल करते हैं, मतलब डिनोमिनेटर को न्यूमिनेटर और न्यूमिनेटर को डिनोमिनेटर में लेके जाते हैं, तो पावर का साइन चेंज करना पड़ता है। अब आप देखेंगे कि ये बेस जो है ये बिल्कुल क्या हो गया है, सेम हो गया है। तो आपने पढ़ा है ये छोटी क्लासों के अंदर, सेवंथ वगैरह के अंदर, कि अगर बेस सेम है बेस सेम है, आपको दिख रहा है दोनों का बेस क्या है, m, तो पावर्स जो है ना वो ऐड हो जाती है, थ्री प्लस टू कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा ही हम यहाँ पर करेंगे, तो ये हो जाएगा आपका one by two a square plus x square upon a square minus x square, ठीक है। इनटू में है तो पावर ऐड हो जाएगी और डिवाइड में होता तो सब्ट्रैक्ट होती। तो देखिए ऐड करेंगे, यहां से पावर क्या है आपकी वन बाई टू प्लस यहां से पावर कितनी है माइनस वन बाई थ्री। अब देखिए यहाँ पर किया तो हमने ऐड है, लेकिन प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा भाई, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर माइनस का भी तो साइन था, किया तो हमने ऐड ही है लेकिन प्लस माइनस दोनों साइन मिल करके क्या बना, माइनस बन जाएगा आपका, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा आपके पास one by two minus one by three. अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेंगे, रेशनल पावर है, रेशनल पावर को कैसे सोल्व करते हैं भाई, एल सी एम लेकर के सोल्व करेंगे। तो आपका जो इसको सोल्व करेंगे ना तो क्या आएगा हमारे पास भाई, इसका आप लेंगे एल सी एम, एल सी एम कितना आएगा सिक्स, ठीक है। थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री, माइनस टू को वन से करेंगे टू, तो थ्री माइनस टू मैं सीधा लिख देता हूँ कितना आएगा, वन आएगा। तो देखिए कितनी बड़ी टर्म थी और उसको हमने सिंप्लीफाई करके एक सिंगल टर्म बना दिया है, ठीक है। अब इसका डेरिवेटिव करना हमारे लिए आसान होगा। तो ये अभी तक खाली हम सिंप्लीफाई कर रहे थे, differentiation तो अब करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देते हैं differentiation with respect to x. तो y का क्या हो जाएगा इधर भाई, y का तो हो जाएगा आपका dy upon में dx, और इसका जब करेंगे तो वही बात आ गई, पहले किसका होगा, पावर का। पिछली वीडियो में हमने समझ लिया था पावर का करते हैं, ठीक है। रिजल्ट कौन सा यूज होगा यहाँ पर, x की पावर n, तो n into x की पावर n minus one, ठीक है। ये वाला रिजल्ट यूज हो जाएगा। ऑलरेडी जो पावर है, कैसे याद करवाया था, ऑलरेडी जो पावर है वो आगे आ जाएगी और पावर में से वन माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पर भी यही होगा, ऑलरेडी जो पावर है वो आगे आ गई और पावर में से वन माइनस हो जाएगा। तो न्यूमरेटर में क्या बचा, a square plus x square upon a square minus x square, ठीक है। ऑलरेडी जो पावर थी वो आगे आ गई और इस पावर में से वन माइनस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा वह one by six minus one, ठीक है। ये केवल किसका हुआ है, पावर का हुआ है, अभी इसके अंदर की टर्म का बाकी है। तो इनटू में हम लिख देते हैं कि भाई d by d x of a square plus x square upon a square minus x square, ठीक है। ये पहली एक्सरसाइज है और पहली एक्सरसाइज में थोड़े लेंदी लेंदी क्वेश्चन दे दिए गए, इसलिए थोड़ी दिक्कत आएगी आपको, लेकिन आगे बिल्कुल टकाटक चलेगा ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई, डी वाई अपॉन में d x equals to one by six, और यहां से हो जाएगा आपका a square plus x square upon a square minus x square. भाई वन बाई सिक्स में से वन को माइनस करेंगे तो एल सी एम लेंगे, कितना आएगा, सिक्स आएगा। तो वन तो यहां से बचा, सिक्स वन जा सिक्स, वन माइनस सिक्स कितना बचेगा, माइनस का फाइव नहीं बच जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आ गई है अपॉन में टर्म, याद कीजिए you upon we की प्रॉपर्टी लगेगी यहाँ पर भाई, ठीक है। You upon we की प्रॉपर्टी अपॉन में आ गई ना टर्म, रैशनल फंक्शन आ गया, ठीक है। रैशनल फंक्शन जब भी आ जाता है तो you upon we की प्रॉपर्टी लगती है। तो you upon we की प्रॉपर्टी क्या थी, डेनोमिनेटर का स्क्वायर, तो हमने कर दिया। देखिए मैं लिख देता हूँ यहाँ पर you upon we की प्रॉपर्टी क्या थी हमारी, u upon v इक्वल्स टू होता था आपका v square v as it is और d by d x of u minus u as it is और d by d x of v, ठीक है। ये प्रॉपर्टी होती थी भाई, यानी कि डेनोमिनेटर का square denominator as it is, numerator का d by d x minus numerator as it is d by d x of denominator. तो यही कर रहे हैं हम, डेनोमिनेटर का square denominator as it is, ठीक है, और d by D x किसका होगा भाई, d by d x numerator का। तो न्यूमिनेटर क्या है, a square plus x square, फिर माइनस का साइन लगेगा, ठीक है। फिर न्यूमिनेटर एज it is आएगा तो न्यूमिनेटर एज it is लिख देते हैं, a square plus x square as it is, ठीक है। और फिर क्या होगा भाई, d by D x किसका होगा, डेनोमिनेटर का, और डेनोमिनेटर क्या है आपके पास, a square minus x square. तो ये प्रॉपर्टी अप्लाई की है बस मैंने, और कुछ नहीं किया है, ठीक है ना, ये प्रॉपर्टी अप्लाई किया है। अब इसको क्या करते हैं, यहां से हो गया हमारा वन बाई सिक्स। मैंने आपको बताया था कि पावर अगर नेगेटिव हो, ठीक है, तो टर्म को क्या कर देंगे आप, न्यूमिनेटर में है तो डेनोमिनेटर में ले जाएंगे और डेनोमिनेटर में है तो न्यूमिनेटर में। तो यहाँ तो दोनों जगह है, तो ऊपर वाली नीचे और नीचे वाली ऊपर ले जाओ, मतलब इसको पलट दो, रेसिप्रोकल कर दो, पावर का साइन चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा कर देते हैं, यहाँ पर हो जाएगा a square minus x square upon में क्या आ जाएगा भाई, a square plus x square, और इसकी पावर जो है वो अब कैसी हो गई, पॉजिटिव हो गई है, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक भाई? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर था हमारा डेनोमिनेटर का स्क्वायर था, तो वो मैं सेम लिख देता हूं, ये लीजिए, ये आपका एच डी था a square minus x square. अब यहाँ पर अंदर दो टर्म है और दोनों के बीच में किसका साइन है, प्लस का, तो दोनों का अलग अलग होगा, बिल्कुल होगा अलग अलग। ए स्क्वायर का करेंगे तो क्या होगा भाई, जीरो होगा, क्योंकि इसके साथ एक्स की टर्म नहीं है। तो एक्स स्क्वायर का क्या होगा, पिछली वीडियो में याद भी करा दिया था, एक्स स्क्वायर का क्या होगा, टू एक्स, ठीक है। पावर आगे जाएगी, पावर में से वन माइनस करेंगे तो वन बचेगा, तो कितना बचेगा, टू एक्स बचेगा, ठीक है ना। पिछली वीडियो नहीं देखी है तो पहले वो देख लिया आप। तो यहाँ पर टू एक्स हो गया और माइनस यहाँ से क्या हो गया आपके पास, a square plus x square. A square का यहाँ पर भी करेंगे क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि एक्स की टर्म नहीं है इसमें, जिसमें एक्स की टर्म ना हो वो कांस्टेंट होता है, और कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है भाई। यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर का टू एक्स होगा, लेकिन बाहर माइनस का साइन है तो किसका हो जाएगा, माइनस का टू एक्स हो जाएगा भाई, ठीक है। अभी क्या करेंगे, यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है कि ये जो है ना, ये वाली term a square minus x square यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, कैंसिल हो सकती है, लेकिन यहाँ पर इसकी होल पावर लिखी हुई है, इसलिए हम क्या करते हैं, अलग अलग पावर लिख देते हैं पहले भाई। तो यहाँ पर लिख देते हैं a square minus x square और इसकी whole power five by six, ठीक है, और डेनोमिनेटर की अलग लिख देते हैं a square plus x square और इसकी whole power five by six. Same यहाँ पर अंदर सोल्व करते हैं अंदर वाले को, तो यहां से हो जाएगा हमारा a square minus x square और इसकी होल पावर कितनी थी टू, ठीक है। यहां से टू एक्स आप कॉमन ही कर लीजिए क्योंकि टू एक्स यहाँ भी दिख रहा है और यहाँ भी दिख रहा है। देखिए डेरिवेटिव हो चुका है, खाली सिंप्लीफाई करके शॉर्ट फॉर्म में चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं हम, ठीक है ना। तो टू एक्स हमने कॉमन कर लिया, यहाँ से क्या बचा आपके पास a square minus x square, ये माइनस और ये माइनस मिल करके क्या बन जाएगा प्लस, और क्या बचा भाई a square plus x square, ठीक है। बाहर प्लस का साइन हो गया ना, माइनस माइनस प्लस हो गया, ठीक है। अब क्या फायदा हुआ, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर क्या हो गया है कैंसिल। अब देखिए ये दोनों लाइक टर्म नहीं है, है ना, तो इसकी पावर में से ये कैंसिल हो जाएगा। अब बचेगा कहां पर भाई, ये तो देखिए आपका वन से भी कम था और ये कितना है टू, तो यहां पर बचेगा ना, कितना बचेगा, अगर आपको सीधा पता नहीं लग रहा है तो आप सब्ट्रैक्ट करके देख ले, टू में से कितनी कैंसिल कर दी हमने फाइव बाई सिक्स, टू में से हमने फाइव बाई सिक्स कैंसिल कर दिए, तो आप सब्ट्रैक्ट करके देख ले, आपको पता लग जाएगा यहाँ पर कितना बचा। यहाँ तो बचेगा नहीं, ये तो वन से भी लेस है, ठीक है ना, यहाँ बचेगा तो कितना बचेगा, एल सी एम लेकर के सोल्व कर लो, कितना आएगा भाई सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व और ट्वेल्व माइनस में कितना हो गया फाइव, ट्वेल्व माइनस फाइव कितना बचा भाई सेवन, तो सेवन बाई सिक्स बच जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो अगले स्टेप में लिख देंगे, तो यहाँ तो न्यूमिनेटर में तो कुछ नहीं बचा है, वन बचा, नीचे सिक्स था हमारे पास, और क्या था भाई a square plus x square और इसकी होल पावर कितनी थी फाइव बाई सिक्स। यहाँ से टू एक्स हमने कॉमन कर लिया था, a square plus a square मिलकर के क्या बन जाएगा टू ए स्क्वायर बन जाएगा, और अपॉन में इसकी पावर कितनी बची हुई थी हमारे पास a square minus x square की होल पावर कितनी बची, टू में से फाइव बाई सिक्स हो गई कैंसिल, तो कितनी बची, यहां से हमने सोल्व कर लिया था, कितना आया था ये सेवन बाई सिक्स आया था, ठीक है। तो इसकी पावर कितनी बची हुई है सेवन बाई सिक्स बची हुई है भाई, ठीक है। और थोड़ा सा सोल्व करते हैं, तो देखिए यहाँ पर ये टू टू जा कितना हो गया फोर, और साथ में एक्स है और साथ में क्या है ए स्क्वायर, तो न्यूमिनेटर के अंदर यहाँ तो वन है, यहाँ का जो है आपके पास टू टू जा फोर, ए स्क्वायर और एक्स नहीं हो जाएगा भाई, टू टू जा फोर और ए स्क्वायर और साथ में एक्स था, यहाँ तो वन है, ठीक है, वन से मल्टीप्लाई करेंगे सेम आएगा, और नीचे हमारे पास कितना था six, a square plus x square और इसकी होल पावर कितनी है फाइव बाई सिक्स, और यहाँ से a square minus x square whole power कितनी है सेवन बाई सिक्स, ठीक है। ये कैंसिल हो रहा है, देखिए टू टू जा फोर और टू थ्री जा सिक्स, तो कितना बचेगा हमारे पास, ये बचेगा हमारे पास यहाँ पर बचा थ्री और a square plus x square, इसकी होल पावर कितनी थी भाई, इसकी होल पावर थी आपके पास फाइव बाई सिक्स, और ये था आपका a square minus x square whole power कितनी थी सेवन बाई सिक्स, तो यहां से आपके पास बचा हुआ है टू ए स्क्वायर एक्स, ठीक है। इससे ज्यादा हम इसको सिंप्लीफाई नहीं कर सकते हैं, तो यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा।
तो नेक्स्ट है भाई हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड का सिक्स्थ पार्ट देख रहे हैं हम। तो सबसे पहले तो आप y के इक्वल टू लेट कर लेंगे इसको। देखिए मैं पहले ही बता देता हूं आपको, घबराने की आवश्यकता नहीं है, केवल इसी एक्सरसाइज में इतनी लेंथी क्वेश्चन है, उसके बाद ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शनों का डेरिवेटिव शुरू हो जाएगा और वो छोटे छोटे क्वेश्चन होंगे बिल्कुल, ठीक है ना। तो आप घबराए ना। तो y के इक्वल टू लेट कर लिया हमने, पहला काम हमारा यही था, ठीक है। तो यहां से हमें मिल गया है एक्स स्क्वायर प्लस वन और minus root of x square minus one upon root of x square plus one और plus root of x square minus one, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूं, कभी भी लाइक टर्म हो, डिनोमिनेटर और न्यूमिनेटर के अंदर लाइक टर्म हो, देखिए x square plus one, x square plus one, x square minus one, x square minus one, तो ऐसा कभी भी हो हमेशा हम क्या करते हैं, रैशनलाइज करते हैं भाई। क्या करते हैं, रैशनलाइज, ठीक है, ताकि शॉर्ट फॉर्म में बढ़ जाए टर्म हमारे पास। तो यहाँ पर रैशनलाइज कैसे करेंगे, डिनोमिनेटर का साइन चेंज करके मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे, इसका साइन चेंज करके मल्टीप्लाई और डिवाइड। तो यहाँ पर आपके पास था एक्स स्क्वायर प्लस वन और इसके बीच में किस चीज का साइन था, प्लस का, तो हम कर देंगे माइनस का, ठीक है। रैशनलाइजेशन का मतलब यही तो होता है, डिनोमिनेटर का साइन चेंज करके मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दीजिए आप। तो यही किया हमने, साइन चेंज करके मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो कभी भी रैशनलाइज होता है ना तो एक आइडेंटिटी जरूर लगती है, a square minus b square, क्या होती है, ए माइनस बी और ए प्लस बी। जब भी रैशनलाइज होगा ये आइडेंटिटी जरूर लगेगी भाई, ठीक है। तो ये अप्लाई कर देते हैं, कहाँ लग रही है, ये डिनोमिनेटर के अंदर लग रही है। देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर y equals to आपके पास हो जाएगा, डेनोमिनेटर के अंदर ये वाली आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे हम, इस फॉर्म में आपका क्वेश्चन है a minus B ए रहा और a plus B ए रहा, तो इसको हम कैसे लिख देंगे, a square minus b square. ये आपका a है और ये क्या है, b। तो इसका जब मैं स्क्वायर करूंगा, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा भाई, एक्स स्क्वायर प्लस वन बचेगा, माइनस इसका स्क्वायर करूंगा, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, लेकिन बाहर माइनस का साइन है तो अंदर के साइन चेंज होंगे, एक्स स्क्वायर माइनस का हो जाएगा और वन किसका हो जाएगा, प्लस का, ठीक है। तो मैंने ये आइडेंटिटी भी अप्लाई कर दी और भी बाहर माइनस का साइन था, अंदर के साइन चेंज भी कर दिए। और न्यूमिनेटर के अंदर आपको लाइक टर्म नजर आ रही होगी, देखिए सेम है बिल्कुल वही है आपका root x square plus one minus root x square minus one, और यही चीज यहाँ पर है। तो सेम दो चीज अगर इंटू के अंदर आती है, आपको पता है भाई टू इंटू टू क्या लिख सकते हैं, टू का स्क्वायर नहीं लिख सकते हैं। तो यहाँ पर भी मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, इसका होल स्क्वायर लिख सकता हूँ क्योंकि लाइक टर्म है। तो x square plus one minus root of x square minus one पूरे का क्या लिख देता हूँ, होल स्क्वायर लिख देता हूँ। यहाँ पर आपका एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो y equal to क्या बचेगा हमारे पास, वन प्लस वन डेनोमिनेटर में तो कितना हो गया टू, और यहाँ पर फिर से एक आइडेंटिटी लगेगी a minus B का होल स्क्वायर, ठीक है। थोड़ा सिंप्लीफाई कर रहे हैं और कोई बात नहीं है, ताकि शॉर्ट फॉर्म में बने और हमें डेरिवेटिव करने में आसानी रहे।
तो a minus B का होल स्क्वायर क्या होता है भाई, a square minus sorry a square plus b square minus two a b. तो इसका जब स्क्वायर करेंगे, ये आपका a है और ये b है, a का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, ये आएगा, प्लस b का स्क्वायर करेंगे, इसका स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा, और माइनस टू ए, ए आपके पास क्या था x square plus one into b, b क्या था भाई एक्स स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। तो यहां पर मैंने ये वाली आइडेंटिटी अप्लाई की है, a minus B का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square minus two a b, ठीक है ना। इसका स्क्वायर किया, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो गया, इसका स्क्वायर किया, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो गया, और माइनस टू ए आपका सेम है, बी आपका सेम है, ठीक है। अभी क्या फायदा होगा, थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे, प्लस का वन माइनस का वन कैंसिल, तो y equal to हमारे पास क्या हो जाएगा भाई, डेनोमिनेटर में बचा टू, यहाँ पर x square plus x square कितना हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, बाहर माइनस का टू था, और इनमें देखिए दोनों पर अलग अलग रूट है, लेकिन टर्म इनटू में लिखी है तो अलग अलग लिखने की बजाय मैं एक साथ भी तो लिख सकता हूं। तो मैंने एक्स स्क्वायर प्लस वन का और एक्स स्क्वायर माइनस वन का कॉमन रूट लगा दिया, क्योंकि इनटू में टर्म थी और दोनों पर रूट था तो मैंने कंबाइन लिख दिया दोनों का। इससे क्या फायदा होगा, देखिए सबसे पहले तो आपको यहाँ से टू कॉमन नजर आ रहा है, इसको कॉमन करिए, और फिर यहाँ पर फिर से आइडेंटिटी लगेगी आपकी, देखिए ध्यान से कौन सी वाली, a square minus b square. देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी इस वाले फॉर्मेट में है, ऐसे लिख देंगे, ठीक है। तो पहले तो टू कॉमन करते हैं, टू कॉमन करेंगे तो क्या हो जाएगा आपके पास, यहाँ से टू कॉमन गया, क्या बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ से टू कॉमन गया है, ठीक है, तो क्या बचेगा root of a plus b और ए माइनस बी, तो a square minus b square, x square का स्क्वायर करेंगे एक्स की पावर फोर माइनस वन का स्क्वायर करेंगे वन, ठीक है, और अपॉन में कितना बचा है टू, टू से ये वाला टू आपका कैंसिल हो गया। अब आपके पास क्या बचा हुआ है, आपके पास बचा हुआ है y equals to x square minus root of x की पावर फोर माइनस वन, ठीक है। यहां तक आपको ये क्लियर हो गया होगा। अभी देखिए एक तो हम इसका डेरिवेटिव करते हैं और एक अब करेंगे इसका, इसका आसान रहेगा ना, अब हमारे पास सीधा कर देंगे। अगर यहाँ पर इसका करते तो u upon we की प्रॉपर्टी लगाते, बाद में सिंप्लीफाई करना पड़ता, बहुत लेंथी क्वेश्चन हो जाता। तो देख लिया करो क्वेश्चन को देख के, अगर आपको ये पता लग रहा है कि हम इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज कर सकते हैं तो कर दिया करो। और इन इस टाइप के क्वेश्चन के लिए तो मैं आपको बता देता हूं, कभी भी आपको लाइक टर्म न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों जगह सेम टर्म दिखाई दे, लेकिन साइन बीच में कैसा हो, अपोजिट हो, हमेशा रैशनलाइजेशन होगा, ठीक है ना। तो वो कर दिया हमने। अब इसका हम डेरिवेटिव करेंगे तो क्या होगा भाई, differentiation with respect to x, differentiation with respect to x, ठीक है। तो y का तो क्या हो जाएगा dy upon में dx, यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कितना हो जाएगा भाई टू एक्स माइनस, इसका अभी हम नहीं कर सकते क्योंकि रूट लगा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, बाद में कर लेना भाई, रूट हटा के वन बाई टू लिख दो, लेकिन आगे आपको dy dx लिखना पड़ेगा क्योंकि इसका आपने कर दिया है, इसका भी हमने कर दिया, एक्स स्क्वायर का क्या कर दिया है टू एक्स, इसका नहीं कर रहे हो, अभी नहीं कर रहे हो तो डी बाई डी एक्स लिखो इसके आगे, ठीक है।
तो हमने अगले स्टेप में कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से हो जाएगा dy upon में dx equals to क्या हो गया, टू एक्स माइनस, इसका जब डेरिवेटिव करेंगे तो पहले किसका होगा, पावर का, और पावर कहाँ चली जाएगी, आगे चली जाएगी, ठीक है। तो वन बाई टू आपका आगे चला जाएगा और क्या बचेगा, x की पावर फोर माइनस वन। अब आपको पता है पावर में से वन माइनस हो जाता है, पहले पावर का होगा तभी तो हमें अंदर जाने की परमिशन मिलेगी, तो पावर आपकी आगे आ गई और पावर में से क्या माइनस हो गया है, वन माइनस हो गया है, ठीक है। अब किसका बचा है, अंदर वाले का, तो इनटू में आपको ये लिखना पड़ेगा d by d x of x raise to power four minus one, क्योंकि इसका अब भी बचा हुआ है, ठीक है ना। तो यहां से क्या मिल गया हमें, टू एक्स माइनस का वन बाई टू, और यहाँ पर क्या था भाई, x की power four minus one plus का हाफ माइनस का वन, माइनस का हाफ बच जाएगा, ठीक है। और यहां से करते हैं, देखिए अभी दोनों टर्म के बीच में माइनस का साइन है, दोनों का अलग अलग होगा। x की पावर फोर का करेंगे तो फोर आगे, फोर माइनस वन कितना बचेगा, थ्री। सेम ये फॉर्मूला लग रहा है, ठीक है। x की power n, n into x की पावर n minus one, जब भी पावर का होगा हमेशा ये लगेगा। तो फोर आगे आ गया और फोर में से वन माइनस किया थ्री बचा, और वन का तो क्या हो जाएगा जीरो, क्योंकि इसमें x की टर्म नहीं है, ये कांस्टेंट है, ठीक है। अब ये देखो कैंसिल भी हो रहा है, टू वन जा टू और टू टू जा फोर, क्योंकि इंटू में थे कैंसिल कर दिया हमने। तो यहां से बचा हमारा two x minus, negative power है, नेगेटिव पावर है तो पॉजिटिव करनी पड़ेगी, और पॉजिटिव करने के लिए कहाँ लेके जाएंगे, नीचे लेके जाएंगे, और नीचे जाएगी तो प्लस की हाफ पावर हो जाएगी, और प्लस की हाफ पावर का मतलब क्या होता है, रूट। तो मैंने वापिस से इस पर क्या लगा दिया भाई, रूट लगा दिया है, ठीक है। आपको क्लियर हो गया होगा ही। और इनटू में क्या बचा हुआ है, टू एक्स क्यूब। अब इसको वन से मल्टीप्लाई करके हम न्यूमिनेटर में लिख सकते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स अपॉन में क्या था आपके पास, रूट ऑफ एक्स की पावर फोर माइनस वन, इसको वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स क्यूब, ठीक है। आपके पास ये क्या आ गया है, आंसर आ गया है। भाई ज्यादा से ज्यादा आप इसके अंदर two common two x common कर सकते हो बस, ठीक है। एल सी एम लेने से कोई फायदा होगा नहीं क्योंकि कुछ कैंसिल तो होगा नहीं, ठीक है। तो हमने कंप्लीटली सिंप्लीफाई कर दिया है इसको। आप चाहो तो टू एक्स इसमें से कॉमन कर सकते हो और नहीं भी करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ये आपका आंसर ही है, ठीक है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड। मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ, फर्स्ट वीडियो के अंदर मैंने आपको बोला भी था कि हम एक कॉमन मेथड से इस पूरे चैप्टर को पढ़ेंगे, ठीक है। एक चेन रूल मेथड भी होता है हमारा, बाय यूजिंग चेन रूल है ना। अगर इस टाइप से क्वेश्चन के अंदर लिखा हुआ है कि बाय यूजिंग चेन रूल, तो वो चेन रूल क्या होगा, उसमें आप स्क्वायर रूट या अंदर की टर्म को पुट कर लेंगे किसी भी वेरिएबल के, जिस टाइप का क्वेश्चन ये है, ठीक है ना। तो चेन रूल से बोला जाए तो आपको ऐसे पुट करके करना पड़ेगा, वरना सीधा मेथड लगाना जो अब तक के क्वेश्चनों में हमने किया। तो चेन रूल से बोला जाए तो आपको ये अप्लाई करना है। बाकायदा क्वेश्चन में लिखा हो यूजिंग चेन रूल, है ना, तब अप्लाई करना है। तो ये क्या है, देखिए यहाँ पर हमने क्या कर रखा है, यहाँ पर u put कर रखा है और u की वैल्यू अलग से डिफाइन कर रखी है। तो इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हो जाएंगे। अगर आप सीधा करना चाहे तो u की वैल्यू उठा करके यहाँ रिप्लेस करें और एल सी एम एल सी एम लेकर के सिंप्लीफाई करेंगे तो केवल y और x की टर्म में वेरिएबल की फॉर्म में आपका क्वेश्चन बन जाएगा और सीधा डेरिवेटिव करेंगे dy upon D x आ जाएगा। अगर आप चेन रूल के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो y का u के रेस्पेक्ट में अलग होगा, u का x के रेस्पेक्ट में अलग होगा और फिर दोनों को हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए तो इस क्वेश्चन को हम चेन रूल से ही करते हैं। तो सबसे पहले y equal to हमें क्या गिवन है भाई, y equal to हमें गिवन है यहाँ पर three minus u upon two plus u, u है ये, ठीक है ना। तो y का जो फंक्शन है वो u की फॉर्म में दिया हुआ है, मतलब u के रेस्पेक्ट में आपको डेरिवेटिव करना पड़ेगा इसका। तो भाई differentiation with respect to u, ठीक है। तो y का करेंगे जैसे x के रेस्पेक्ट में y का dy upon में dx हो जाता था, ऐसे u के रेस्पेक्ट में dy upon में du हो जाएगा। क्या हो जाएगा, dy upon में du, ठीक है। और यहाँ पर आपको टर्म अपॉन में नजर आ रही है, रेशनल फंक्शन नजर आ रहा है। तो रेशनल फंक्शन जब होता है तो क्या लगती है, u upon we की प्रॉपर्टी लगती है। तो u upon we की प्रॉपर्टी हमने पिछले क्वेश्चन में भी डिस्कस की थी, क्या होती है भाई, डेनोमिनेटर का स्क्वायर, डेनोमिनेटर एज it is, ऐसे याद रखें आप। और d by D x नहीं लिखेंगे आप, क्या लिखेंगे, d by D U, क्योंकि u के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं ना। तो क्या होगा, न्यूमिनेटर, न्यूमिनेटर में क्या है, थ्री माइनस you, minus अपनी तरफ से लगाएंगे अब की बार न्यूमिनेटर एज it is और d by d u of denominator, denominator क्या है आपका टू प्लस you, ठीक है। u के रेस्पेक्ट में हो रहा है तो u u लिखोगे आप, बस ये ध्यान रखना भाई। तो इसको तो टू प्लस you का होल स्क्वायर, ठीक है, ध्यान देते रहे, यहाँ थोड़ा लेंदी जाएगा क्वेश्चन। तो यहां से हो जाएगा आपका टू प्लस you, ठीक है, और इसका करेंगे तो क्या होगा भाई, थ्री है, इसके साथ u तो नहीं है ना, तो इसका तो क्या हो जाएगा जीरो। और जिस प्रकार से x का x के रेस्पेक्ट में वन होता था तो u का u के रेस्पेक्ट में क्या होगा वन, बाहर माइनस का साइन है इसके आगे है ना, तो माइनस का वन हो जाएगा। समझ गए ना, x का जैसे x के रेस्पेक्ट में वन होता था, d by d x of x क्या होता था वन, क्योंकि यहाँ पर x होता था आपका वेरिएबल तब x का वन होता था। अभी यहाँ पर u है तो u का भी क्या होगा, u का u के रेस्पेक्ट में क्या होगा वन, लेकिन माइनस का साइन था इसलिए माइनस लगा दिया हमने, माइनस यहाँ पर थ्री माइनस में u, to का यहाँ पर भी क्या हो जाएगा जीरो, क्योंकि इसके साथ u नहीं है, इसमें वेरिएबल नहीं है, कांस्टेंट है, और कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या हो जाता है जीरो, और u का u के रेस्पेक्ट में क्या हो जाएगा भाई वन, ठीक है। तो थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा आपका टू प्लस you का होल स्क्वायर, ठीक है, और माइनस वन को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस वन को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का टू, और माइनस का क्या हो जाएगा u, ठीक है। और वन को इसके साथ करेंगे तो सेम ही आएगा, लेकिन बाहर माइनस के साइन है, अंदर के साइन चेंज हो जाएंगे, माइनस का u और प्लस सॉरी माइनस का थ्री और प्लस का u नहीं हो जाएगा भाई, ठीक है, ये हो गया। तो इससे क्या फायदा हुआ भाई, u से u आपका कैंसिल हो गया, माइनस का टू और माइनस का थ्री कितना हो गया, माइनस का फाइव, और अपॉन में क्या बचा है टू प्लस you का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमने कंप्लीटली सिंप्लीफाई भी कर लिया है, इसको डेरिवेटिव आ गया हमारा y का u के रेस्पेक्ट में आ गया ये, ठीक है। अब इधर चलते हैं, यहाँ पर है u और इधर क्या है x, तो u का आपको x के रेस्पेक्ट में भी निकालना पड़ेगा। तो u किसके इक्वल गिवन है हमें, four x upon one minus x square, इसमें आपको वेरिएबल नजर आ रहा है x। देखिए मैंने आपको बताया था डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल के बारे में, ठीक है। तो इसमें आपका y जो है ना वो डिपेंडेंट वेरिएबल है और किस पे डिपेंड कर रहा है, u में, और इसमें आपका u dependent variable है और किस पे डिपेंड कर रहा है, x पे। तो ऐसे कर दिया, थर्ड वेरिएबल दे दिया, तीन वेरिएबल है आपके पास यहाँ पर। यहाँ u आपका इंडिपेंडेंट है, y dependent है, यहाँ पर u dependent है किस पर, x पर, और x कैसा है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, ठीक है। तो यहाँ पर u का डेरिवेटिव हमें करना है किसके रेस्पेक्ट में, x के रेस्पेक्ट में, क्योंकि यहाँ पर x आ गया है, तो विद रेस्पेक्ट टू x। तो u का क्या हो जाएगा, जैसे y का dy upon में dx होता था तो u का क्या हो जाएगा, du upon में dx, ठीक है भाई। और अपॉन में दिखाई दे रही है आपको यहाँ पर भी टर्म, तो क्या लगेगी, u upon v की प्रॉपर्टी लगेगी, ठीक है। तो इसको याद करने की जरूरत नहीं है, जो मैं बोल रहा हूं बस उसको ध्यान से सुन लीजिए आप। डेनोमिनेटर का स्क्वायर कर दिया, डेनोमिनेटर का स्क्वायर, उसके बाद डेनोमिनेटर एज it is रहेगा आपका, एज it is लिख दिया, और dy dx किसका होगा, न्यूमिनेटर का, न्यूमिनेटर क्या है four x minus numerator as it is रहेगा भाई, और d by D x किसका होगा, डेनोमिनेटर का, तो ये लो, ठीक है। तो ऐसे याद रखो, डेनोमिनेटर का square, denominator as it is, numerator का d by d x minus numerator as it is d by d x of denominator. तो इसको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, वन माइनस एक्स स्क्वायर और इसका होल स्क्वायर हो जाएगा हमारे पास। अब देखिए ये तो आपका एज it is है, one minus x square as it is है, इसका जब करेंगे तो फोर तो कांस्टेंट है, एज it is रहेगा, जीरो नहीं होगा यहाँ पर फोर का, क्योंकि इनटू में क्या आ गया है, एक्स आ गया है, वेरिएबल आ गया है, तो फोर का तो डेरिवेटिव होगा नहीं, ये तो बाहर आ जाएगा, तो किसका होगा, एक्स का, और एक्स का क्या हो जाएगा वन, तो फोर इंटू वन कितना आएगा, फोर ही आएगा, ठीक है। माइनस फोर एक्स सेम यहां से वन का हो जाएगा जीरो, बिल्कुल इसके साथ एक्स नहीं है इंटू में वही, ठीक है, तो इसका तो जीरो हो जाएगा, लेकिन माइनस एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा टू एक्स, बाहर माइनस का साइन था इसके आगे तो माइनस लगा दिया मैंने, ठीक है। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर वन माइनस एक्स स्क्वायर और इसका क्या था भाई होल स्क्वायर, फोर को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा four minus four x square, ठीक है, फोर को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया है, और ये माइनस माइनस मिलकर के क्या बन जाएगा प्लस टू फोर जा कितना हो गया एट एक्स इंटू एक्स क्या हो जाएगा भाई एक्स स्क्वायर, ठीक है। अभी आपको लाइक टर्म दिख रही होगी यहाँ पर, तो ये हमारे पास वन माइनस एक्स स्क्वायर और इसका होल स्क्वायर। देखिए ये भी एक्स स्क्वायर की टर्म है, ये भी एक्स स्क्वायर की टर्म है, तो कितना हो जाएगा, प्लस का एट है माइनस का फोर, तो प्लस का फोर एक्स स्क्वायर नहीं बच जाएगा भाई, और प्लस का ये फोर आपके पास बचा हुआ है। इसमें और सोल्व करना चाहते हो तो फोर को कॉमन आउट कर लो, तो यहां से बचेगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस यहां से बचेगा वन, और अपॉन में क्या बचा हुआ था वन माइनस एक्स स्क्वायर और इसका होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये तो आपके पास आ गया था dy upon में du, ये आ गया है du upon में dx, लेकिन हमें इन दोनों में से कोई भी नहीं निकालना था, हमें तो क्या निकालना था, dy upon dx निकालना था भाई। अब कैसे आए dy upon dx, तो देखिए dy upon dx अगर आपको चाहिए तो उसके लिए आपको dy upon में du को du upon में dx से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको dy upon dx चाहिए तो dy upon में du यानी कि इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किससे, du upon में dx से। सोच के देखिए, रटने वाली बात नहीं है, सोच के देखिए du से du cut जाएगा, क्या बचेगा dy upon dx ही तो बचेगा, ठीक है। तो ऐसे याद रख सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है। तो dy upon में du, इसकी वैल्यू क्या आई थी हमारे पास भाई, इसकी वैल्यू आई थी हमारे पास minus five upon two plus u का whole square, minus five upon two plus u का होल स्क्वायर, ठीक है, इनटू में du upon में dx, du upon में dx की वैल्यू क्या आई भाई, four into x square plus one upon में क्या आया था हमारे पास वन माइनस एक्स स्क्वायर और इसका पूरे का क्या था, होल स्क्वायर था, ठीक है। तो देखिए आगे सोल्व करते हैं इसको, अभी और सिंप्लीफाई करना है इसको काफी, क्योंकि इसमें अभी u की वैल्यू रिप्लेस करनी बाकी है। u दिखाई दे रहा है ना भाई, इसने dy upon dx पूछा है तो पूरा का पूरा आंसर x की फॉर्म में होना चाहिए। तो ये तो x की टर्म है, लेकिन यहाँ x थोड़ी ना, यहाँ तो क्या है u है, तो इस u की वैल्यू आपको वापस से रखनी पड़ेगी इसमें। ये u की वैल्यू दिखाई दे रही है, इसको वहां पर रिप्लेस करना पड़ेगा। इसलिए मैं आपको बोल रहा था कि सीधा इसमें रखें और u upon v लगाए, कहानी खत्म, ठीक है। सब्स्टिट्यूशन मेथड जो ये चेन रूल है ये थोड़ा लेंदी हो जाता है, यूं पुट करके अलग करिए, फिर मल्टीप्लाई करिए, फिर वापस u की वैल्यू रखिए। इसलिए मैंने आपको सारे क्वेश्चन डायरेक्ट मेथड से कराए और पूरे चैप्टर में काम होंगे, यूज होंगे वो। और ये चेन रूल केवल इसी एक्सरसाइज में यूज होगा, ठीक है। और वो जो मेथड हमने बाकी क्वेश्चनों में आपको करवाया है वो पूरे चैप्टर के अंदर काम करेगा। चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पर हम u की वैल्यू रख देते हैं, तो माइनस का फाइव, यहाँ पर टू प्लस u, u की वैल्यू रखते हैं, तो u की वैल्यू कितनी है आपके पास फोर एक्स, तो यहाँ पर हमने लिख दिया है फोर एक्स अपॉन में कितना है भाई वन माइनस एक्स स्क्वायर, और पूरे का यहाँ पर होल स्क्वायर भी था, और इंटू में यहाँ पर क्या है हमारे पास four into x square plus one, और अपॉन में क्या है भाई वन माइनस एक्स स्क्वायर और इसका होल स्क्वायर, ठीक है। ये है, थोड़ा यहीं पर सिंप्लीफाई करते चल रहे हैं हम, माइनस फाइव अपॉन में इसका क्या ले लेते हैं अंदर के अंदर एल सी एम, तो क्या आ जाएगा one minus x square, one minus x square को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, टू को वन से करेंगे टू, माइनस टू को एक्स स्क्वायर से करेंगे टू एक्स स्क्वायर, और प्लस में कितना था आपके पास फोर एक्स, ठीक है भाई, ये लिख दिया मैंने। और इंटू में क्या था भाई आपके पास, इंटू में था four into x square plus one और अपॉन में क्या है वन माइनस एक्स स्क्वायर और इसका होल स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया भाई। अब क्या करेंगे, इसका भी सॉरी होल स्क्वायर था तो इसका रेसिप्रोकल कर देते हैं, इसके बटे में ये है, इसके बटे में ये है, तो टर्म पलट जाती है, हमने छोटी क्लास में पढ़ा था ये, है ना, तो ये पलट के ऊपर चली जाएगी, माइनस का फाइव तो ऊपर ही रहेगा, ये ऊपर जाएगा तो क्या लिखेंगे वन माइनस एक्स स्क्वायर। और देखिए इसके अंदर वाले का पूरे का होल स्क्वायर था तो मैं इसका अलग और इसका अलग लिख सकता हूँ, ठीक है, तो इसका मैंने अलग लिख दिया और नीचे वाले का अलग लिख देता हूँ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा भाई, यहाँ पर हो जाएगा टू और माइनस क्या था टू एक्स स्क्वायर और प्लस में क्या था फोर एक्स और पूरे का क्या था होल स्क्वायर। इधर आ जाइए, यहाँ पर क्या हमारे पास four into x square plus one upon one minus x square और पूरे का क्या है होल स्क्वायर। तो अलग अलग लिखने का ये फायदा हुआ, कैंसिल हो गई ना दोनों टर्म। तो बाकी क्या बचा आपके पास, बाकी यहाँ पर बचा हुआ है फाइव फोर जा कितना हो जाएगा ट्वेंटी, तो माइनस का ट्वेंटी और साथ में यहाँ पर क्या था भाई एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। इसके अंदर आप ऐसा करो अकॉर्डिंग टू पावर लिख लो, और अकॉर्डिंग टू पावर लिखते हैं तो क्या आएगा हमारे पास माइनस का टू एक्स स्क्वायर पहले लिख देते हैं, प्लस का फोर एक्स लिख देते हैं और फिर प्लस का क्या लिख देते हैं टू और पूरे का होल स्क्वायर, ठीक है। इसके अंदर आप एक काम और भी कर सकते हैं, फर्स्ट टर्म हम कभी नेगेटिव नहीं रखते तो माइनस इसमें से कॉमन कर सकते हैं भाई, ठीक है। इससे ज्यादा तो इसके अंदर हम कुछ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। फैक्टर भी करेंगे तो भी कोई फायदा नहीं है, कैंसिल तो होंगे नहीं, ठीक है। तो यहीं पर आपको आंसर छोड़ना पड़ेगा, बस एक छोटा सा काम करना चाहें तो कर सकते हैं, माइनस इसमें से कॉमन कर सकते हैं आप, लेकिन माइनस बाहर नहीं लिखा जाएगा क्योंकि होल स्क्वायर है तो उस माइनस का स्क्वायर होगा, प्लस ही आएगा बाहर तो, ठीक है, लेकिन इसके अंदर के साइन चेंज हो जाएंगे, ठीक है। चलो मैं करके दिखा देता हूं। यहाँ पर क्या हो जाएगा आपके पास minus twenty x square plus one और इसके अंदर से जब हम माइनस कॉमन करेंगे तो ये हो जाएगा आपका two x square minus four x और माइनस टू, अंदर के साइन चेंज हो गए, लेकिन बाहर माइनस नहीं लिखा जाएगा क्योंकि माइनस इसमें से कॉमन हुआ है, इसका मतलब क्या है माइनस का भी स्क्वायर है और माइनस का square into minus into minus होगा और माइनस इंटू माइनस प्लस होगा, तो बाहर तो प्लस का ही साइन आएगा लेकिन अंदर के साइन चेंज हो जाएंगे। तो आप अपना आंसर यहाँ पर भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं थी, यहाँ पर भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। देखिए एक काम और भी हो सकता था, मैंने ध्यान नहीं दिया, यहां से आप टू भी कॉमन कर सकते हैं भाई। तो यहां से टू कॉमन करेंगे तो क्या हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी और प्लस क्या था ऊपर एक्स स्क्वायर प्लस वन। इसमें से जब आप टू कॉमन करेंगे ना तो जैसे मैंने माइनस का स्क्वायर किया था बाहर कॉमन किया था, देखिए होल स्क्वायर के अंदर से जो भी चीज बाहर आएगी उसका स्क्वायर आपको करना पड़ेगा। तो इसके अंदर से टू तो कॉमन कर रहे हैं हम, लेकिन उस टू का जब स्क्वायर करेंगे तो बाहर कितना लिखा जाएगा फोर लिखा जाएगा भाई। तो अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा एक्स स्क्वायर प्लस फोर में से टू गया कितना बचेगा टू एक्स, और ये टू कॉमन गया तो कुछ नहीं बचा तो क्या लिखेंगे वन और पूरे का होल स्क्वायर, ठीक है। तो इससे क्या फायदा हुआ फोर वन जा फोर और फोर फाइव जा ट्वेंटी फाइव पर ये कैंसिल हो गया और यहां से बचेगा आपके पास माइनस का फाइव, और क्या बचा हुआ है भाई एक्स स्क्वायर प्लस वन, और अपॉन में क्या बचा हुआ है x square plus two x और माइनस वन का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये भी कर सकते हैं। वैसे देखिए कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है कि हमें कैसे पता लगेगा कि आंसर हमारा कहां जाके मैच होगा, आपको पता करने की जरूरत ही नहीं है, बस मेथड सही लगाना है और कंप्लीटली सिंप्लीफाई करना है। आप इस क्वेश्चन को यहां भी छोड़ सकते हैं, कोई माइकल नंबर नहीं काट सकता, ठीक है। यहां भी छोड़ सकते हैं, यहां भी छोड़ सकते हैं, यहां भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बस कंप्लीटली सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो देखते हैं नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, और ये एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है, इसी के साथ आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। मैं आपको पहले ही बोल रहा था कि दो चार क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर हम डायरेक्ट मेथड भी सीखेंगे, मतलब सीधा स्क्वायर रूट का डेरिवेटिव हम सीधा भी कर सकते हैं और नंबर भी नहीं कटेंगे उसमें, है ना, कोई नंबर नहीं कटेंगे अगर लेंथी क्वेश्चन है तो। तो देखिए मैं आपको बता देता हूं कि रूट एक्स का अगर आप डेरिवेटिव करते हैं तो अब तक तो हम कैसे करते आ रहे थे, एक्स की पावर वन बाई टू लिखते थे, वन बाई टू को आगे ले जाते थे और वन बाई टू में से कितना माइनस कर देते थे, वन, ठीक है। तो फिर आपके पास बचता था माइनस का हाफ बचता था, यहाँ पर माइनस के हाफ को नीचे ले जाते थे, प्लस का हाफ, और प्लस का हाफ का वापस क्या बन जाता था, रूट। तो आप सीधी ये बात याद रख सकते हैं कि स्क्वायर रूट का डेरिवेटिव क्या होगा, जब भी रूट का आपको करना होगा, रूट की बात कर रहा हूं, अंदर चाहे कुछ हो, ठीक है, उसका तो अलग से होगा अंदर वाले का तो, लेकिन रूट का जब भी आप करेंगे तो सीधा क्या लिख देंगे, वन अपॉन टू, और वो टर्म एज it is नीचे आ जाएगी, ठीक है। तो ये अप्लाई करके दिखाता हूं मैं आपको इसके अंदर, आपको अच्छा लगे तो आप कर सकते हैं, वरना मैंने पिछले जो क्वेश्चनों में रूट का करवाया है वन बाई टू पावर लिख करके, और वैसे भी आप कर सकते हैं, ठीक है, वो तो कर ही सकते हैं, लेकिन ये भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो जो आपको अच्छा लगे वो अप्लाई कर सकते हैं आप। तो differentiation with respect to x, y का तो क्या हो जाएगा भाई, dy upon में dx। आपको अच्छे से पता है कि हमें अंदर जाने की परमिशन तब मिलेगी जब स्क्वायर रूट का हो जाएगा, और स्क्वायर रूट का अभी अभी मैंने आपको समझाया, आप क्या लिखे वन बाई टू और वो टर्म एच डी लिख दे, बस हो गया स्क्वायर रूट का तो भाई। तो ये पूरे स्टेप कम हो जाते हैं हमारे, ये तीन स्टेप कम हो गए, हमने सीधा डेरिवेटिव लिख दिया इसका, ठीक। तो ये तो हो गया स्क्वायर रूट का, इनटू में किसका बचा है, अंदर वाले का, और अंदर क्या है हमारे पास x minus one upon x plus one, इसका तो बचा हुआ है, इसका तो होगा प्रॉपर्टी से भाई, ठीक है। कौन सी प्रॉपर्टी, u upon we की। इसमें देखिए वन के अपॉन में है, ये इसके अपॉन में है, तो इसका क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा। तो रूट एक्स प्लस वन तो चला जाएगा ऊपर, और नीचे two root of x minus one नीचे। देखिए मैंने इसका रेसिप्रोकल कर दिया है, दोनों पर रूट था, ठीक है, कॉमन, मैंने सेपरेट सेपरेट लिख दिया, दोनों का अलग अलग स्क्वायर रूट लिख दिया है, ठीक है भाई। और यहां पर होगा इसमें अपॉन में आ रहा है, आपको रैशनल फंक्शन दिखाई दे रहा है, तो क्या लगेगी u upon we की प्रॉपर्टी क्या होती है, डेनोमिनेटर का स्क्वायर, तो x plus one का whole square, x plus one as it is, और d by D x किसका, न्यूमिनेटर का। न्यूमिनेटर में क्या है x minus one minus x minus one as it is, ठीक है, और डी बाई डी एक्स किसका भाई, डेनोमिनेटर का, और डेनोमिनेटर में क्या है x plus one, ठीक है, ये हो गया भाई। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो यहां पर तो हो गया हमारा root x plus one upon two root of x minus one, ठीक है, और इधर से क्या हो जाएगा, यहां पर हो गया आपका x plus one का होल स्क्वायर, ठीक है, यहां से आ गया आपके पास x plus one, और देखिए इसका जब करेंगे, ठीक है, इसका तो होगा ही नहीं, ये तो डेरिवेटिव से बाहर है ना, डेरिवेटिव तो इसका होना है, differentiation इसका होना है, तो x का होगा कितना आएगा वन, वन का क्या होगा जीरो, क्योंकि इसमें x की टर्म नहीं है, ठीक है, हो गया इसका माइनस एक्स माइनस वन आपका एच डी है, यहाँ पर भी x का क्या होगा वन और वन का क्या होगा जीरो, ठीक है, तो जीरो तो लिखना जरूरी नहीं है, ये हो गया। अब देखिए आप ये वाली टर्म और ये वाली टर्म अंदर का मैच कराएं, सेम नहीं है, सेम है तो इसकी टू पावर में से इसकी कितनी कैंसिल हो जाएगी हाफ, रूट लगा था ना, तो इसकी कितनी हाफ पावर थी और इसकी कितनी है टू, तो कहां बचेगा बैलेंस, यहाँ बचेगा भाई, ये तो छोटी थी, ठीक है, ये बड़ी है टू, तो इसमें से हाफ कट गई, बाकी बचेगा भाई, तो बाकी कितना बचेगा वो देखेंगे हम। तो यहां तो कुछ नहीं बचा, one two upon root of x minus one, यहां से थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लें आप, इसको वन से मल्टीप्लाई करूंगा सेम एक्स प्लस वन आ जाएगा, इसको भी वन से मल्टीप्लाई करूंगा सेम आएगा, लेकिन माइनस का साइन है बाहर तो अंदर के साइन क्या हो जाएंगे चेंज। टू में से हाफ पावर इसकी कट गई थी, कितनी बची वन एंड हाफ बची, ठीक है, टू में से आधा गया तो कितना बचा भाई वन एंड हाफ बचा, और वन एंड हाफ को क्या लिखते हैं थ्री बाई टू। अगर आपको ये बात समझ में नहीं आई कि थ्री बाई टू कैसे आया तो आप क्या करें भाई, ये टू पावर थी यहाँ पर, ठीक है, और उसमें से कितनी कैंसिल हुई है हाफ, तो इसमें से हाफ माइनस कर लें आप, एल सी एम लेंगे कितना आएगा टू, टू टू जा four minus one, four minus one three, three by two बचेगा, ठीक है। तो ये हो गया, यहाँ पर x से x आपका क्या हो गया कैंसिल, तो वन प्लस वन कितना हो जाएगा टू। देखिए और सोल्व कर रहे हैं, वन अपॉन में क्या था हमारे पास two root of x minus one, और ब्रैकेट के अंदर न्यूमिनेटर में कितना हो गया था टू, भाई प्लस का वन प्लस का वन टू, और नीचे कितना हो गया x plus one का, x plus one की होल पावर कितनी हो गई थी थ्री बाई टू, ये टू इससे क्या हो गया कैंसिल, तो न्यूमिनेटर के अंदर यहां भी वन बचा यहां भी वन बचा, वन इंटू वन कितना हो जाएगा वन, अपॉन में क्या हो जाएगा root of x minus one, और इधर से क्या हो गया भाई x plus one की whole power three by two. अब देखिए बच्चे यहां तक तो सभी कर लेते हैं, दिक्कत आती है यहीं आके, क्योंकि ये प्रूव नहीं हुआ, और जब तक ये प्रूव नहीं करेंगे तो हमारा क्वेश्चन कौन सही मानेगा, कोई भी नहीं मानेगा, क्योंकि प्रूव वाले जो क्वेश्चन है ना अक्सर सी बी एस ई में पूछे जाते हैं इस टाइप के क्वेश्चन, तो सी बी एस ई वाले बच्चे थोड़ा ज्यादा ध्यान दे भाई।
C B S E के अंदर अक्सर प्रूव वाले ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जब तक आप ये प्रूव करके नहीं दिखाओगे आपको फुल मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो हम हमने देखा भाई रूट के अंदर क्या आ रहा है, एक्स स्क्वायर माइनस वन आ रहा है, ठीक है। ये वन, ये कितनी पावर है, ये वन एंड हाफ पावर है। कितनी पावर है, वन एंड हाफ। तो इसमें से वन अलग लिख देते हैं क्योंकि वन देखिए ये अलग लिखी हुई है। इसी से क्वेश्चन से ही हम सॉल्यूशन निकालेंगे। यहाँ पर हमने देखा x plus one है और इसकी होल पावर कितनी है, वन। तो इसमें से आप वन पावर अलग निकाल लें, यही वाली टर्म तो है ही। तो इसमें से वन पावर हमने अलग निकाल ली है। मैंने यहाँ पर लिख दिया x plus one की होल पावर कुछ भी नहीं लिखी तो कितना है, वन। उसके अलावा आपके पास यहाँ पर बचा है रूट एक्स माइनस वन, और इसमें से वन पावर हमने अलग से लिखी है, हाफ तो बची हुई है, और हाफ का मतलब क्या होता है, रूट। तो मैं क्या लिख देता हूँ, रूट एक्स प्लस वन, ठीक है। कुछ नहीं किया है, यहाँ पर थ्री बाई टू पावर थी, उसमें से वन अलग लिख दिए और हाफ अलग लिख दिए, और ये वाली टर्म तो आपके पास पहले से ही थी। अब ये देखिए दोनों पर स्क्वायर रूट है और इनटू में है, तो दोनों का अलग अलग लिखने के बजाय मैं एक साथ भी तो स्क्वायर रूट लिख सकता हूं। तो यहां से हो जाएगा x plus one, और दोनों का मैंने एक साथ लिख दिया यहाँ पर x minus one और x plus one, ठीक है, ये हो गया भाई, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, a minus B और a plus B, तो क्या होता है a square minus b square. तो यहाँ पर हो जाएगा x plus one square root a minus b और a plus b, क्या हो जाएगा a square minus b square. X का स्क्वायर करेंगे एक्स स्क्वायर माइनस बी का यानी कि वन का स्क्वायर करेंगे वन आएगा, ठीक है, हो गया प्रूफ। तो कैसे पता लगा हमें, क्वेश्चन से ही हमें पता लग गया था, इससे ही हमें पता लगा कि हमें यहाँ पर ये काम करना है। तो क्वेश्चन में उसका सॉल्यूशन छुपा होता है। कभी भी आपको प्रूव वगैरह के क्वेश्चन करने हो, ठीक है ना, तो जो प्रूव करना है ना उसको थोड़ा ध्यान से देख लिया करो, उससे ही आपको हिंट मिल जाएगा कि करना क्या है, ठीक है। तो इसी के साथ ये एक्सरसाइज आपकी कंप्लीट हो गई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबा लें, और ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.